मैं एक नई फिल्म का शुरुवात आजवा है, वड़ा उनिक नाथ है, यह बहुत परी संस्की संस्कार से जुगा हुआ पाई है, और आज रक्षा बंधन का परोगी है, बहुत खुशी की बात है, कि आज यह जो नई फिल्म हम बनाने जा रहे हैं हम लोग, यह रक्षा था इसको बनाने का, और मैंने यह टाइटल खुद ही रेइस्टर कराया हुआ था, लेकिन लोकेश भहिया जब हमको मिले और उन्होंने कहा कि हमको दे दीजिए, हम बनाएंगे, और सुजित भहिया जो हमारे डिरेक्टर हैं, उन्होंने जब स्टोरी सुनाई तो मैंने कहा हां तो फिर आप लेही लीजिए, बहुत अच्छी कहानी थी इनके, तो इस तरह से इसकी शुरुवात हुई, और अब जो है हम लोग आ गया हैं महादेव की धर्ती पे, काशी में और इसकी शुरुवात आज से हुई है, और हम उमीद करते हैं कि बहुत ही अच्छी फिल्म बना करके और अपने दर्शकुल की बीच लेके जाएंगे, यह बहुत ही शांदार, जैसा कि आपने पहले ही कहा कि टाइटिल ही पारिवारिक है, तो वैसे ही इसमें दो फौजी रिटार्ड हैं, दादा जी लोग, जो हमारे प्रिजेस त्रिपाठी जी, और एक संतोष पह जवान जी, और फौज से ही उनकी दोस्ती रहती है, और यह मैंने अपने घर में भी देखा है, कि जो फौजी लोग होते हैं, वो फौज से घर पे आने के बाद भी रिस्ता निभाते हैं, यह मैंने देखा है, अपने परिवार में, अपने रिस्तेदारों में, तो वैसे ही ये दोनों लोग रिस्ता अपना निभाते हैं और एक फाउजी के बेटी की शादी होने वाली है और उसमें दूसरा फाउजी अपने बेटे को लेके पहुँचा है और वहां कुछ ऐसी अनुहोनी होती है कि जब ये हिरो और उसके दादा जी किस तरह से उसको पूरी तरह समालते हैं और फिर एक नया ताना बाना जूड़ता है फिर आगे जो होगा वो आप सिनेमा में देखेंगे सिनेमा के पहले पढ़ने से लेके आप अबने कि भीच में एक हिट जो जो आपके म करना लेकी मिरात्री तरह समील 15 कि फिर नहीं श Water quando the bya जी मिल्पूल or चार-पांच फिल्म है अभी हम लोग साथ में नहीं कर पाए अ कि वोग्ट आउन जो फिल्म हम और लोगों के साथ में तय थी वह हम लोगнул ने किया जैसे मैं कहीं और शूटिंग कर रहा था, उनकी भी कई फिल्में थी, खेसारी जी के साथ में, चिंटु जी के साथ में, वो ने कंप्लीट किया, और फिर सुजित दुया ने इस फिल्म में हम लोगों को साथ लेके बनाना चाहा, तो फिर हम लोग भी साथ में आ रहे हैं, एक और इस फिल्म में जो रोल है, वो आपने अगर राजा बाबु देखा है, तो जिस तरह से उसमें दो हिरोईन रहती हैं, और बीच में हिरो रहता है, बिल्कुल वैसी ही कहानी है ये, तो बहुत ही शांदार इनको मिला है किरदार, और मैं उमीद करता हूँ कि जब ये अप पर फिर से जीतेंगे, बहुत अच्छे डिरेक्टर हैं और बहुत अच्छे इंसान है, सुजित भिया इनके साथ मैं ये दूसरी फिल्म कर रहा हूँ, इसके पहले मैं अभी आर्मी निके साथ ही कर रहा था शाह जहानपूर में, और अब यहां पर ये फिल्म हम लोग शु करती हैं, और अपना काम जानते हैं, और डिरेक्टर में भले ये पहली बार मेरे साथ आए हैं, मेरा और इनका साथ बहुत पुराना है, मुझे लगता है लागल राजा जी जब बनी थी तबसे ले करके खुन पसीना, चाहे वो बहुत सारी फिल्में में मेरे साथ रहे ही है मुख्य सहाइब के रुप में, तो अभी ये शांदार फिल्में आपने बताया ही, पहुंजी के साथ में इनों में बहुत सारी हीट फिल्में दी है, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे साथ भी एक फिल्म देंगे लोकेश जी की बात कि जब कोर्ट पुर्ट सब पहले फिल्म है और बड़ी फिल्म क्रिक पाइटर का पूरा में के हाथ है बिल्कुल बिल्कुल ये हम लोगा सवबाग है कि लोकेश भया जैसे निर्माता बोजपुरी सिनेमा में हैं जो जब थियाटर से बंद हो गए उसक हाल यह कि वह सिनेमा को छोटा करने लगे लोकेश भया जैसे लोग हैं जो उसको और बड़ा कर रहे हैं वह चोटा नहीं सोच रहे हैं तो ऐसे लोगों की वावशक्ता है पितामा भी है और आप ये भी कर सकते हैं कि हमारे गुरु भी हैं इसलिए कि जब पहली बार मैं फिल्म कर रहा था और कुछ अभीने करना था और मैं के सामने ही कर रहा था तो मैं गाइकी से आया था, मुझे नहीं जान का रही थी, उसकी बारीकिया में नहीं जानता था, तो सरमें ने काक चट करो, कैमरा कट कि और मुझे रखना के और बताया कि उसी जो चीज ऐसे करो, तो मैंने बोला ठीक है जचाँ, फिर मैं वैसे किया और अच्छा उआ हुआ, तो यही लोग सीखाए हैं, एक एची हम तो गाईकी करते थे, गाईकी से मौका मिला, हीरो बनने गाई, हीरो बनने आ गए, पर कुछ हम सीख के नहीं आए थे, यही लोग सीखाए हैं, जो भी बहिया हैं क्योंकि बच्पन से ही मुझे स्ट्रगल नहीं करना पड़ा मुझे जब मैं कहीं जाता हूं तो लोग मुझे से पूछते हैं कि आप इतने डाउन टू अर्थ के हों है आप बड़े स्टार हैं फिर भी एकदम जमीन पर कैसे हैं तो मैंने का स्टार्डम मत देख के आया हूं अपने घर में मेरे भीया इतने बड़े स्टार हैं कि जब मैं छोटा था तो मैं देखता था इनके साथ तब तो मोबाइल नहीं था लोग आटोग्राफ लेने के लिए इनको छूने के लिए ऐसे पब्लिक पागल भागती थी इनके पीछे-पीछे मैं देखता था तो मैं सोचता था मैं अपने भाईया की तरह बनूँगा तो मेरे आदर्ष भी हैं मेरे भाईया भी हैं मेरे गुरू भी हैं तो इनका ही आशिरवाद है कि आज यहां तक पहु किया जाए क्योंकि बदलते रहना चाहिए क्योंकि कोई बीचीज अगर रुक जाए तो वो मर जाती है समय के साथ बदलाव जरूरी है तो हम लोग ने प्रयास किया कि उसको और बदला जा और बदला जा और लगातार प्रयास कर रहे हैं और जब तक जीवी थे हैं तब तक प्रयास करते रहेंगे कि भोजपूरी सिनेमा को और बेहतर बनाया जाए बस दर्शकों से यह कहना चाहूँगा कि आपके आशिरवाद प्यार से ही फिल्मे सफल होती है आपका जब तक साथ है आशिरवाद है हम आपके लिए ऐसे ही लगातार अच्छी फिल्मे बनाते रहें हैं लेकिन हम हमेशा एक ही बात बताया है कि फिल्मे करिए खुब आगे बढ़िए लेकिन भोशपूरी के लिए हमें भोशपूरी के लिए कुछ कर रहा होगा और यह कही कलाकार है यह हम भाई होने के नातकारे नहीं कह रहें हैं आप उठा करके पूरी अब तक का इतियास देख ले फिल्म में हमारा driven salal कर रहे है तब से देख लें मैं जो सिखा के वेज़ा था कि भोजपूरी के लिए जीना है और भोजपूरी के लिए काम करना है और बाकी और कोई चिंता नहीं करना है जो चिंता है वो चिंता अपने आप दूर जाए जब भोजपूरी हमारे तगड़ी होगी तो हम और पूरा भोशपूरी समाज तगड़ा हो जाए और वो हमारा खौब पूरा हुआ अब इसके आगे मुझे कुछ नहीं कहना है सिर्फ हासिर बात दिला है और आप लोगों से ये कहना है कि देखते रहिए और भोशपूरी को आगे बढ़ाते रहिए क्योंकि भोशपूरी हमारी वो भासा है कि इस पर हम कभी कभी गाते हैं तो कहते हैं कि गुड़ों मीठ होला बाकि मिसीरी ना होई गुड़ों मीठ होला बाकि मिसीरी ना होई और निनों गुड़ों मीठ होला बाकि मिसीरी ना होई जिनो कहरा की फिदकिरी ना होई उसे तो हर भासा की सामान हमनी की लगता है फिरहा जगत को पतर ना होज़े लिए लेक। कि वहुत इस्टाइल जालत हुआ तोई करेबा का हम यह करें हम लिए हरो परदा है एक कराकार से वहरा कि बहुत इस्टाइल जालत हुआ नहीं फिल्म किया लेकिन भी रहा समाज हमारा एक बोज़पूरी का रीड है जिससे अच्छे-च्छी कहानिया, अच्छे-च्छी बातें, हमारी सांस्कृति, हमारी स्वेता, इसको लेकर के विराज समाज चलता है और गाना चलता है कि इसको बचाने के लिए दोबारा हमें विराज समाज में कुदना पड़ा, कि एक भाई तो खुद ही सूपरिस्टार है, मैं भी उसमें अगर लाइन में ख़़ा हूँ, तो ये बुरा है, सबसे पहले जो चीज हमारी आखों से और हमारी पुर्वजों की थाती है, जो धूर लोगी तो रही है, उसको बचाने के लिए फिर सम भी राज समाज मुझे आना पड़ा, हाँ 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 हाँ, जब चहाँ, जब जई संग तब तैसान अन्ना बुजेता मरत की से, जी हो हाँ, जिए हाँ, ना, हेले आख जी हो, तो आख जायता है, जी हो हाँ, जी कुद आख झाल झाल